भाजपा के लोग संविधान को खत्म करना चाहते हैं, मनुस्मृति वाली संविधान लाना चाहते हैं।
सर, ये जाति की हनक और सनक कहाँ से आती है कि वो लोग खुलेआम हत्या कर दे?
इसे
बारह बजे दिन में पूरे गांव के सामने में बुरी तरह पीटा गया, उसकी मृत्यु हो गई। ये सनक कहाँ से आ रही है सर?
ये जो सनक है और हनक है सामंतों के दिमाग में, उसको मनुस्मृति से मिलता है, वेद से मिलता है। छुआछूत कौन सिखाता है? वर्ण व्यवस्था किसने लागू किया? और इस वर्ण व्यवस्था को लागू करने का काम, मजबूत करने का काम भाजपा की सरकार कर रही है। ये लड़ाई दुनिया की कोई ताकत इस लड़ाई को रोक नहीं सकता है। ये अंदर अंदर खौल रहा है ये घटना। पूर्ण रूप से भाजपा की हुकूमत रूढ़िवादी और अंधविश्वास को संरक्षण देती है।
सोनपुर के नवडीहा की घटना है। सामंतियों ने एक महतो समाज के लोगों को, कुर्मी समाज के युवक को पीट पीट के मार दिया। कसूर उसका सिर्फ इतना था कि उसने बर्थडे पार्टी में पत्तल साफ करने से मना कर दिया था। राजा महतो नाम था उसका। पूरे परिवार को पीटा गया, महिला, बच्चे, बूढ़े, बुजुर्ग जो भी थे सबको दिन दहाड़े दोपहर एक बजे पूरे गांव के सामने सामंतियों ने सजा दिया है। इसी पे बात करेंगे। और भी घटनाएं बिहार में लगातार इस तरह की घटनाएं बढ़ती हुई दिख रही है। मुजफ्फरपुर के साहिबगंज का घटना है, जहां पे शिवनाथ राम जी को चापाकल से पानी पीने के जुल्म में सामंतियों ने मार दिया। एक घटना समस्तीपुर की है, जहां दीपक कुमार को, जो पान समाज का है, जो पान समाज से आता है, पंद्रह वर्षीय उस बच्चे को इसलिए इतना पीटा गया क्योंकि वो उसने एक रुपये की चोरी कर ली थी। दिन दहाड़े बीच गांव में खूंटे में बांध के उसको नौ घंटे तक पीटा गया। इसी पे बात करेंगे। हमारे साथ आरजेडी के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष, दो बार के पूर्व स्पीकर उदय नारायण चौधरी जी हैं। सर, जिस प्रकार से सामंतवाद, मनुवाद की घटनाएं बिहार में देखने को मिल रही है, क्या आप प्रतिक्रिया आप लोगों की?
देखिए, दुर्भाग्य है कि 75 वर्ष के आज़ादी के बाद अभी भी हमारे समाज में छुआछूत है, ऊंच नीच है। और इसी को समाप्त करने के लिए डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने संविधान में आरक्षण की व्यवस्था की थी, जिसे बाद में चल के लोगों ने समझ लिया कि ये आर्थिक आधार पर आरक्षण दिया गया नहीं, सामाजिक गैर बराबरी होने के कारण यह आरक्षण दिया गया। इसका प्रमाण है कि जीतन राम मांझी बिहार में जब मंदिर में जाते हैं पूजा करने के लिए तो उनको जाने से रोक दिया जाता है, नहीं जाने दिया जाता है, और ताला लगा के पुजारी भाग गया। तो डीएम ने उस मंदिर को खुलवाया प्रशासन से बात करके, प्रशासनिक आदेश से। ठीक उसी प्रकार से मुझे बहुत शर्म आ रही है ये कहते हुए कि अभी तक गांव में दलित पिछड़े के महिलाओं का कोई इज्जत और सम्मान नहीं समझा। सोनपुर के पहलेजा गांव में राजा याद राजा महतो जो धानुक जाति का है, कुर्मी है, केवल और केवल उस गांव के बड़े जमींदार के यहाँ उसकी पत्नी पत्तल उठाने के लिए नहीं गई, जूठा साफ करने के लिए नहीं गई, इसलिए दो दिन के बाद पिछले नौ तारीख को पीट पीट करके सरेआम दिन के बारह बजे उसकी हत्या कर दिया।
महतो
इससे भी ज़्यादा दर्दनाक बात क्या हो सकती है?
महिलाओं को, बुजुर्गों को, उनके माँ बाप को भी पीटा।
और उस उस घर के सभी लोगों को मारा। उसी घर में एक लड़का, उसका बेटा था, जिसने मना किया पत्तल उठाने के लिए जाने से। ऐ सामंतवादी विचार रखने वालों, इस तरह के लड़के अब तैयार हो रहे हैं आपका जवाब देने के लिए। उसकी माँ को आप मार सकते हैं, लेकिन उसके दिल में जो खून खौला होगा उसका जवाब आपको आगे देने देगा। ठीक उसी तरह से साहेबगंज में पानी पीने के लिए जाता है, चापाकल से पानी ले लिया, उसके पानी लेने से मना किया चापाकल से, प्यास लगी थी पी लिया, तो उसको पीट करके हत्या कर दिया लोगों ने। क्या कमाल है भाई।
शिवनाथ राम।
शिवनाथ राम को, हाँ, दलित समुदाय का था उसको।
हम्म हम्म
तो आज़ादी के बाद आज भी पानी चापाकल से पीने के नाम पीने के लिए गया, पी लिया, मना करने के बावजूद प्यास लगी थी तो उसकी हत्या कर दी जाती है मार के। एक रुपया का चॉकलेट इसी हसनपुर में,
हम्म सिंघिया थाना समस्तीपुर में,
सिंघिया थाना समस्तीपुर में, एक रुपये का चॉकलेट चुराने के नाम में उस लड़के को
दीपक तांती
हाँ, दीपक ठाकुर या क्या नाम था, दीपक तांती, हाँ, एक रुपये का चॉकलेट चुराने के नाम पर पेड़ में बांध करके उसको मारा।
दीपक पान, हम्म
क्या भाई दुर्भाग्य है हमारे देश का। लेकिन हाँ, क्या कहें, एक गांव में कहावत है कि एक लड़का खड़े खड़े पेशाब कर रहा था, तो उस गांव वाले के पंच ने कहा कि चलो इसके बाप से हम शिकायत करते हैं। तो वो लड़का का बाप घर जा रहा था तो उसका बाप कोठे पर से खड़ा होकर पेशाब कर रहा था।
हम्म।
तो अब ये दुर्घटना सब जो हो रही है, काम नहीं करने के कारण पीटने का, हत्या करने का, चाहे पहले जा सोनपुर का मामला हो, साहेबगंज में पानी लेने का मामला हो, एक रुपया चुराने का मामला हो, तो दिल्ली में बैठा हुकूमत ऐसा है जो छुआछूत को बढ़ावा दे रहा है और नौटंकी करता है। मध्य प्रदेश में एक आदिवासी नौजवान के मुंह पर पेशाब कर दिया और नौटंकी कितना बढ़िया किया कि एक नकली आदिवासी लड़के का नकली आदिवासी बना करके उसका पैर धोने का काम किया वहां का मुख्यमंत्री ने। बताइए,
सर
ये भड़केगी जैसे जैसे नौजवानों को मालूम होगा। अब उसमें अंबेडकर का जो दिया हुआ ताकत है उससे खून उसकी खौल रही है। आगे आने वाले समय में इसके गंभीर परिणाम समाज में होने वाले हैं। मैं उन सामंतवादी विचारधारा के लोगों को, रूढ़िवाद और अंधविश्वास रखने वालों को मैं बताना चाहता हूं कि चेतिए चेतिए चेतिए, अभी भी दलित बेटियों की इज्जत नहीं, उसके श्रम का कोई कीमत नहीं, और अगर कोई सिर उठा के जवाब देता तो आप मारेंगे, हत्या करेंगे। ये नहीं चलने वाला है आगे आने वाले दिनों में।
सर पांच आरोपी हैं, पांचों फरार हैं। पुलिस ने, ओपी ने उसको पकड़ा था, फिर छोड़ दिया। आपकी सरकार है, बहुजनों की सरकार है, अम्बेडकरवादियों की सरकार है, कार्रवाई ठोस क्यों नहीं हो रही है सर?
कार्रवाई होगी। अरे कार्रवाई सरकार से अपेक्षा नहीं करना चाहिए कार्रवाई का। इस तरह के समय पर, इस तरह की घटनाओं पर आम जो दलित समुदाय के लोग हैं उनको खड़ा होकर के इसका प्रतिकार करना चाहिए, नौजवानों को उठना चाहिए। हम तो कुर्मी भाई, धानुक भाइयों को कहते हैं कि तुम्हारे खून में अगर ताकत है तो तुम्हारी माँ बहनों का इज्जत लिया, पीट पीट करके हत्या कर दिया पहले जाके उस गांव में, चलो और उसका जवाब दो, उठ खड़ा हो।
उसका बदला लेना चाहिए। बताइए, जो पानी पीने के नाम पर जिस दलित का चापाकल से पानी पी लिया तो हत्या कर दीजिएगा आप। लेकिन जब मानसिकता ही ऐसी हो, बिहार का मुख्यमंत्री रहते हुए जीतन राम मांझी को घुसने नहीं दिया, अब फिर चला गया उसी के यहाँ। इसलिए मैं कहता हूं कि जो पढ़े लिखे दलित हैं वो सबसे ज़्यादा अंबेडकरवाद के विरोधी हैं। और सत्ता में जो बैठे हैं, अभी जो भी सत्ता में है बीजेपी के साथ दलित समुदाय का नेता, वो सब अंबेडकर विरोधी है।
सर, ये जाति की हनक और सनक कहाँ से आती है कि वो लोग खुलेआम हत्या कर दे रहे हैं?
इस
बारह बजे दिन में पूरे गांव के सामने में बुरी तरह पीटा गया, उसकी मृत्यु हो गई। ये सनक कहाँ से आ रही है सर?
ये जो सनक है और हनक है सामंतों के दिमाग में, उसको मनुस्मृति से मिलता है, वेद से मिलता है, रामायण से मिलता है। याद रखिएगा, छुआछूत कौन सिखाता है? वर्ण व्यवस्था किसने लागू किया? और इस वर्ण व्यवस्था को लागू करने का काम, मजबूत करने का काम भाजपा की सरकार कर रही है। पर्ची निकालने वाला आया था पटना में, इसको कौन बुलाया था? भाजपा के लोग, उसका नेता उसका ड्राइविंग करके महिमा मंडित कर रहा था।
हिंदू राष्ट्र का आधार या संकल्पना मान सकते हैं इसी इसी घटनाओं को?
मैंने सबसे ज़्यादा बड़ा हिंदू राष्ट्रवादी वही है, हम लोग राष्ट्र विरोधी हैं। जो जिसका देश को आज़ादी कराने में, देश को आज़ाद कराने में जिसका कोई योगदान नहीं है, वही राष्ट्रवादी बना हुआ है। ये भाजपा और आरएसएस के लोगों का राष्ट्र को, देश को आज़ाद कराने में कोई भूमिका है क्या?
सर, इसी के खिलाफ लालू यादव,
कभी राष्ट्रीय झंडा लगाया क्या नागपुर के आरएसएस ऑफिस में? कभी राष्ट्रीय झंडा नहीं लगाया चौदह के पहले।
सर, इन्हीं सामंतियों के खिलाफ, मनुवादियों के खिलाफ आपके लड़ाई का लंबा इतिहास रहा है। आरजेडी हो, लालू प्रसाद यादव जी हो, कर्पूरी ठाकुर जी हो, उधर कांशी राम जी हैं, रामस्वरूप वर्मा जी हैं, सुनेलाल पटेल हम्म, जगदेव बाबू हैं।
ललई सिंह यादव हैं, रामस्वरूप वर्मा हैं, ललई सिंह यादव हैं, जगदेव प्रसाद हैं, सब लोग हैं।
तो अब लड़ाई कमजोर हो गई क्या?
लड़ाई कमजोर नहीं हुई है, लोगों के समझ में है कि लड़ाई कमजोर हुई है। ये लड़ाई दुनिया की कोई ताकत इस लड़ाई को रोक नहीं सकता है। ये अंदर अंदर खौल रहा है ये घटना। जैसे ही यह घटना जाएगी लोगों में, ये जो धानु क्या नाम है उसका, राजा महतो को की सूचना जाएगी, तो क्या समझते हैं जो नौजवान सब है उसमें खून का खून नहीं खौलेगा?
राजा महतो,
खून खौलेगा। आप जबरदस्ती घर में काम कराइएगा, पत्तल उठवाइएगा, हाँ?
देश आज़ाद हो गया, संविधान से उसको अधिकार मिल गया। इसीलिए ना हम कहते हैं कि संविधान बचाओ, और इसीलिए भाजपा के लोग संविधान को ख़त्म करना चाहते हैं, मनुस्मृति वाली संविधान लाना चाहते
सर, मध्य प्रदेश की घटना का आप जिक्र कर रहे हैं, वहाँ पे शिवराज सिंह चौहान ने आरोपी के घर पे बुलडोजर तक चलवा दिया और पैर भी धो लिया।
हैं।
जो
नकली लोगों के यहाँ पैर धो लिया।
आप कहाँ कार्रवाई कर रहे हैं?
अरे भाई, इसीलिए तो मैं बता रहा हूँ ना कि जो दलित के प्रतिनिधि बने हुए हैं, जिनको पद पैसा दे करके बनाए हुए हैं, अरे और तो और छोड़ दीजिए, ये जो राष्ट्रपति थे हम लोगों के पहले
रामनाथ,
रामनाथ कोविंद, घुसने दिया क्या उनको हम के मंदिर में, जगन्नाथपुरी के मंदिर में, पुरी में उनकी पत्नी को बेइज्जत करके बाहर किया, इनको घुसने नहीं दिया। क्या यह सच नहीं है? और तो और ये जो अभी मुर्मू है, द्रौपदी मुर्मू जी हैं, हम लोगों की परिवार की सिंबल हैं, महामहिम राष्ट्रपति महोदया, उनको इसलिए नहीं बुलाया नए संसद भवन के उद्घाटन में कि वहाँ के तथाकथित पंडितों ने कह दिया कि दलित आदिवासी को वहाँ नहीं रहना चाहिए, इसलिए उनको बुलाया नहीं गया।
क्या आप ये आरोप लगा रहे हैं कि सत्ता का संरक्षण मिल रहा है इस तरह की घटना करने वालों को?
पूर्ण रूप से भाजपा की हुकूमत जो रूढ़िवादी और हिंदू विश्वास को संरक्षण देती है, जो मनुवाद को संरक्षण देती है, वो हुकूमत हुकूमती संरक्षण उसको प्राप्त है।
उम्मीद करें कि जल्द ठोस कार्रवाई होगी आपके सरकार से।
निश्चित तौर से होना चाहिए इस पर कार्रवाई।
क्या मांग करते हैं उस परिवार के लिए?
उस परिवार को सबसे पहले तो सम्मान उसको मिलना चाहिए, जो सामाजिक सम्मान वहाँ से आसपास से मिलना चाहिए, और हत्या जो हुई है उसको दस लाख रुपया मुआवजा भी मिलना चाहिए उस धानुक परिवार को, और नौकरी भी मिले और अच्छा रहेगा।
हम्म, हम्म, परिवार को नौकरी। चलिए, ये उदय नारायण चौधरी जी हैं, राजद के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष हैं, और जिस प्रकार से दो तीन घटनाएँ वन टू वन बिहार में देखने को मिल रही है, राजा महतो को इसलिए मार दिया जाता है क्योंकि उसने पत्तल साफ करने से सामंतियों के घर में बर्थडे पार्टी में मना कर दिया था। दिन दहाड़े उसको लोगों के बीच में उनके परिवार को, उनके माता को, पिता को, भाई को, चचेरे भाई को, सबको पीटा जाता है और उनकी मौत भी हो जाती है। तो इस तरह की घटनाएँ हो रही है बिहार में भी, देश के अन्यत्र जगहों पे हो रही है। जाति आधारित जघन्य हत्याएं कितना जायज़ है? क्या मनुवाद फिर से सिर उठाने लगा है? इस पर भी प्रश्न है। बिहार सरकार क्या इस पर कार्रवाई करेगी? क्या ठोस कार्रवाई की उम्मीद की जा सकती है? अपनी प्रतिक्रिया दीजिएगा। रवि मेहता, National Dastak, Patna.
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो National Dastak को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। National Dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।